नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्तियाश और स्वागत करता हूँ आपका इस वीडियो में जहाँ पर हम डिसकस कर रहे हैं टाइम एंड वर्क तो दोस्तों अर्ज किया है एप्टिट्यूट के कटिन से कटिन कुश्चन से भी अब नहीं पड़ेगा हमको कोई फर्क चलिए शुरू करते हैं टाइम एंड वर्क दोस्तों जैसा कि मैंने बोला था कि इस वीडियो में जो पिछले वीडियो में हमने शॉट कट डिसकस किया था उसमें जो इस्यू है वो मैं बताने वाला हूँ दोस्तों तो वो चीज हम वीडियो के एंड में डिसकस करेंगे तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा द दोस्तो नमस्कार दोस्तो सब्सक्राइब कीजे नॉलेजगेट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए इस चैनल की सारी लेटेस वीडियो तुरन देखने के लिए फिलाल हम एक basic approach को हम सीखते हैं कुशिन क्या बोल रहा है कि 4 men and 6 women है वो 5 days में किसी work को complete कर पा रहे हैं यहाँ पर man and 4 women same work को 4 days में complete कर पा रहे हैं तो अगर हम पास 8 men and 12 women है तो वो कितने दिन में work को complete कर पाएंगी दोस्तो तो फिलाल हम इस scenario को मान लेते हैं 6 men and 4 women वाले को scenario 2 मान लेते हैं दोस्तो and 8 men and 3 women 12 women वाले को scenario 3 मान लेते हैं दोस्तो यह चीज हमने पढ़ी थी कि जो total work होता है वो men into efficiency into number of days होता है दोस्तो यहाँ पर men की efficiency को हम M मान के चल रहे है and women की efficiency को हम W मान के चल रहे है दोस्तो तो फिलाल हम total work calculate करते है first scenario के हिसाब से दोस्तो तो जो total work है वो कितना निकल के आने वाला है total work is 4 men है एक men के efficiency M है and कितने days लेने वाला है 5 plus 6 women भी है इस बार हमारे पस दोस्तो women के efficiency W है and कितने days लेने वाला है 5 दोस्तो तो यहाँ से आप calculate करोगे तो total work 4M plus 6W into 5 आजाने वाला है दोस्तो राइट 5 अगर हम common ले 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 अब एक चीज़ notice करने वाला है दोस्तो कि same work है obviously तो वही कितने भी men कितने भी women work तो वही है तो हम क्या कर सकते दोस्तो W1 जो scenario 1 से work आ रहा है scenario 2 से work आ रहा है 4M plus 6W into 5 आ रहा था and this was equal to W2 scenario में हमर पास 6 men है and 4 women है and मिल करके यह 4 days में दोस्तो work कर पा रहे है तो अगर आप यहाँ पर multiply कर रहे होगे 20 men plus 30 women equal to 24 men plus 16 women आ रहा है दोस्तो तो 4 men जो है 14 women के बराबर आ रहा है दोस्तो इस चीज का हम use करने वाले हैं आगे अब जो second scenario वहा हम क्या कर सकते हैं W1 को W3 से equate कर दिया हमने अब W1 हमने calculate किया 4M plus 6 women into 5 right and W3 में कितने men है हमार बस 8 men है plus 12 women है इसको आप multiply कर देंगे दोस्तो किस से कितने days ले रहा है basically तो 5 days है अब यहाँ पर हमको days पता नहीं है वही निकालने हैं हम इसको x माने दोस्तो तो 4 men जो है 14 women के बराबर है दोस्तो तो 8 men जो है 28 women के बराबर हो जाएंगे तो 4 men है उसको आप 14 women रख सकते हो plus 6 women as it is रहेंगी into 5 equal to 8 men को आप 28 women रख सकते हो यह हमने देखे लिया था 28 women plus 12 women into x right तो यहां से आ रहा है दोस्तो 20 women into 5 is equal to 40 women into x दोस्तो यहां से 20 women and 40 women directly 2 से cut हो रहा है दोस्तो x की value आ रही 5 by 2 यहनी 2.5 days दोस्तो right 2.5 days हमको लग रहे हैं दोस्तो 8 men and 12 women को work को complete करने में दोस्तो तो देखिए इस question को solve करने के लिए one and half minute मिला था दोस्तो तो बहुत difficult हो जाता है तो हमको basically करना क्या है 8 men and 12 women कितने दिन में कर पा रही है है ना तो हमको बाकी data से कोई मतलब भी नहीं है ना यहां पर क्या हो रहा है directly double हो रहा है into two हो रहा है right आप देख सकते हो अब मैं बोल रहा हूं कि मेरे घर में एक मेड है वह room को clean कर रही है एक घंटा ले रही है अब मैं चाहता हूं कि वह room आदे घंटे में clean हो जाए वही question है six men eight boys है वह work को 10 days में कर पा रहा है 26 men 48 boys है वह same work को two days में कर पा रहे हैं अब हमें 15 men and 20 boys एक साथ काम कर रहे हैं दोस्तों तू कितनी देर में कर पहेंगे दोस्तों यह question अपने को चाहिए 15 men 15 men चाहिए 20 boys चाहिए है हमारे पास basically कितने दिन लगेंगे काम वो करने में आप यहाँ पर देखो तो सीधा सीधा 2.5 से multiply हो रहा है तो men जो है total labor हमारे पास उसको हमने धाई गोना बढ़ा दिया है तो दिन भी धाई गोना कम हो जाएंगी तो यहाँ पर 2.5 से multiply किया तो इदर 2.5 से divide कर देंगे दोस्तों तो सीधा सीधा answer जो है वो 4 days आने वाले है तो देखे कितने simple तरीके से हमने इस question को solve कर दिया दोस्तों तो दोस्तों हम next question पर move करते है यह question gate EC में पूछा गया है 2017 में दोस्तों again same pattern पर based है question क्या बोल रहा है 1200 men and 500 women जो है वो एक bridge को 2 weeks में build कर पा रहा है 900 men and 250 women मिलकर के 3 weeks लगा रहे हैं दोस्तों तो कितने man required हों है उनको women नहीं है कितने अगर हमारे पास अब man है तो कितने men required है इस bridge को one week में build करने है दोस्तों थोड़ा से question में change किया है चले देखते कैसे हैं इस question को solve कर सके हैं, तो सबसे पहली चीज़ जो हमको note करनी है, वो क्या है, हमको one week में bridge को build करना है, दोस्तो, तो given data क्या है, कि हमार पास 1200 men है, and 500 women है, वो मिल करके bridge को दोस्तो two weeks में construct कर पा रहे हैं, अब हमको bridge को one week में construct करना है, time हम आदा कर रहे हैं, तो labor हमको double लगेगी, right, तो 2400 men and 1000 women जो है, वो मिल करके दोस्तो एक week में bridge बना देने वाली है, right, तो ये clear है, अब यहाँ पर मैं short trick क्यों नहीं apply कर पा रहे हैं, दोस्तो जो discuss की थी, आप देखे 1200 men है, 500 women है, right, यहाँ पर 900 men है, and 250 women है, तो आप देखे कोई pattern observe नहीं हो रहा है, दोस्तो तो इसलिए ह हम वो trick नहीं apply कर पाएंगे, फिलाल question को solve करते हैं दोस्तो, तो वही चीज़े, इसको हम scenario 1 मान लेते हैं, scenario 2 मान लेते हैं, जो find out करना है, वो scenario 3 है, तो हम क्या कर सकते है, work 1 को, work 2 से quit कर सकते हैं, दोस्तो, तो 1200 men plus 500 women, जो है, वो 2 weeks में bridge को build कर रहे हैं, दोस्तो, and 900 men and 250 women मिल क करके, bridge को 3 weeks में build कर रहे हैं, दोस्तो, तो यहां से अगर हम calculate करेंगे, तो क्या आ रहा है, हमार बस 2400 men plus 1000 women is equal to 2700 men plus 750 women, दोस्तो, right, तो आप यहां से solve करोगो, तो यहां से हमको मिलने वाले 300 men, जो है, वो 250 women के बराबर आने वाला है, दोस्तो, अब हमको क्या चाहिए, 2400 men and 1000 women मिल करके, कितने, like, कितने men required होंगे, basically, तो अगर हम यहां पर देखें, तो 2400 men and 1000 women, जो है, अगर आ जाए हमारे पास, तो हम एक week में काम कर देंगे, दोस्तो, अब 300 men, जो है, वो 250 women के बराबर है, मैं बोलता हूँ, 4 से आप multiply कर दो, तो अगर हमारे पास 1200 men हैं, दोस 1000 women के बराबर हो जाएंगे, right, तो जो 1000 women है, उसको आप 1200 men के equate कर सकते, दोस्तो, तो 2400 men और प्लस 1200 men की power लगेगी, तो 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 अगर हम इन दोनों का sum करें, 2400 प्लस 1200, तो basically 3600 men अगर हमारे पास होंगे, दोस्तो, तो हम one week में आराम से bridge को build कर सकते हैं, दोस्तो, तो थोड़ हम move करते हैं, वो trick के बारे में जो मैं बताने वाला हूं, दोस्तो, again वही एक बार में दोबारा question repeat कर देते हूं, दोस्तो, जेठालाल अकेले के सी work को six days में कर पा रहा है, बवीता जी अकेले उसी work को nine days में कर पा रही है, अब जेठालाल और बवीता साथ work करेंगे, तो कित निकाला था, दोस्तो, six into nine divided by six plus nine, तो six into nine था, दोस्तो, 54 by 15, इसको जामने solve किया, three से divide किया, तो it turned out to be 18 by five, दोस्तो, तो यह बिल्कुल trick यहां पर apply हो रही है, दोस्तो, अब आपने अगर observe किया, तो मैंने यह question भी कराया था, पिछले वीडियो में, बट शायद आप लोग करना है, product को divide करना है, सम से, दोस्तो, इसका answer 24 by seven days आया था, हमने calculate किया था, LCM method से, दोस्तो, तो जो product है, वो क्या आ रहा है, यहां पर 24 into six into 12, divided by अगर आप sum करोगे, तो 24 plus six plus 12, दोस्तो, जो आप इसको solve करोगे, तो यह क्या रहा है, 24 into six into 12, divided by, आ रहा है, यहां पर अपने पास 42, right, तो 42 को आप divide कर सकते हो, 6, 21, यह 7, यह 8 आ रहा है, दोस्तो, 8, 6, 48 into six by seven, which is equal to 48 into six, I guess, 288 by seven days आ रहा है, दोस्तो, जो कि 24 by seven के बिल्कुल भी equal नहीं है, दोस्तो, तो यहां से lesson क्या learn किया है, कि अगर कीवल two persons दिये हो लाई, तो आप case को apply कर सकते हो, ट्रिक को, ज बेठलाल और बवीता जी दिये थे, तो बिल्कुल जो trick है, वो apply हो गई थी, दोस्तो, बट यहां पर जहां पर तीन persons involved है, यह 2 से जादा persons involved है, वहां पर trick नहीं लग सकती, दोस्तो, बट 90 percentage of time companies, जो है, वो two persons तक ही रखती है, दोस्तो को, तो दोस्तो, इस वीडियो में इत पाईजियो में ओpowered काहीछ, वो兩 में एपριओ जो है, परतके, वोड़ 115 एका है, वो दोस्तो, बेग्म, जोस्तो, जोल खычно है, वोड़ है को, बटा को, भीता है, वोल्वीता है, वो में जोड़ को वो बटान से लोग।, ऐखती है